इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे, दहरादूर में अरुन जेटली के निधन पर राच्किये शोग घोशित किया गया है, प्रदेश सरकार ने एक दिन का राच्किये शोग किया है घोशित और इस वक्ति बड़ी खबर आपको बतादे पूर्वित मंत्री के निधन पर उत्राखण में शोग की लहरे बीजेपी प्रदेश का अर्याले में श्रद्धाजली सभा का आयूजन किया गया है शाम चार बजे श्रद्धाजली सभा का आयूजन किया चाहेगा पूर्वित मंत्री की निधन पर उत्राखण में शोग, विजेट्पी प्रदेश कार्याले में श्रधांजली सभा का आयोजन, शाम चार बजेश श्रधांजली सभा का होगा आयोजन, गल्च आयोजन, करूजन के लिए वार जानकारी के लिए मारे समवाद दाता हरीश करेड़ा, मैं अजाद जोचक है, हरीश कोण कोण शामिल होगा इस सभा में? देखे आज पूर वितमंत्री के निधन के बाद पूरे उत्राखाय में शोग की लेहर हैं इसलिए जो वाजपा के जमाम जो कारेकरम थे सबको इस्तवित कर दिया गया है आज एक महतकूं पैटक भी होनी थी अबीजपी में लेकिन वह भी आज इस्तवित की कही है तो कुल मे करने के निधन आज चोग शोग कि लिए और फर देखे जाए है और आज की अगरवाट करें कि झाज प्रमाराने इसलिए यह लेक्ट प्रशेश ख्रोगुन कि वोगजिए और अज लिए ऐस्तार्ट में आज पूरी उत्राखंट में शोग मनाया जा रहा है एस्तित ग्रश पर दिया गया है आज 25 तारिक और पूरी जिसकर से आज बीजेपी जो पर सारे लए हैं वहां पर सभी जो प्राजीकारी हैं साथ यसाथ क्यों कारेशता हैं वो भी इस शवा में शामिल होगो जी जी अरिश बहुत वह शुक्रिया आपका इंसा भी जानकारी के लिए प्रदेश का रियले में श्रधाणजली सभा का आयूज़त अरब करते हैं खबरों का रुदुपूर में बीजेपी विधायक राजकुमार ठुकराल ने एक कायरकरम में शिरकत की इस दौरान बीजेपी विधायक ठुकराल ने कॉंग्रेस पर जमकर बरसे हैं और विधायक खुद हरिश रावत ने अपने मूँ से कही विधायक ने कहा कि जो व्यक्ति खुद अपने मूँ से ये बात कह रहा है तो वो कब तक बचेगा क会ट संत कृतशे होब साथ कर ने इतन है इतने बड़ी गोडाले की है इतनी बड़ी संपत्ती मेरे खटोला जाओं का कोई आदमी निकल जा तो इतनी संपत्ती खरौ 2017 के संबत्ति एकठी नहीं कर सकता आपने मंत्री रहते ए है आपने अपने अधिकारों का दूर पे रहते हुले आपने ग्रहामंत्री रहते हुलें । अप seeking q लूगों के संभव मदद की जाएगी बीडित लोगों को रोजगार स्वास विधाएं और जहां जहां सडके तूटी हुई है उन्हें जल्दी खोलने की संबंदित अधिकारियों को नर्देश देनी की बात कही है साथ सरकार द्वारा पाहर से तेज हो रहें पलायन को रोकने बेरोजगारी स्वास और सिक्षा पर विस्तार से जानकारी दी बोगली परिष्टितों का पुदिश है शंगर्स किया पगत ये लोगों ने कि यहां की बोगली परिष्टितों के हिसाब से अपना राज्य होगा तो उस तरह का विकास होगा लेकिन यह नहीं है यहां ढुलान है वहां से यहां लाना सारी जी केदारना धाम पैदल यातरा मांगर पर जगा जगा बरसाती नाले बहए रहे जिस कारण यातरी जान जोखिम में डाल कर केदारना धाम की यातरा कर रहे केदारनाथ धाम में लगतार हो रही बारिश के कारण धाम में चल रहा है पुलन निर्मान कार भी प्रभावित हो रहे हैं केदारनाथ जाने वाले तीर थियात्रियों को पैदल मार्ग पर कई परेशानियों से होकर गुजरना पड़ रहा है केदारनात में शंक्राचारिये गदिस तलास्तापत घाट आदी का निर्माण कारे चल रहा है लेकिन कई दिनों से हो रही बारिश से निर्माण कारों ही करना मुश्किल हो रहा है जिला अधिकारी मंगेश गिंठियाल का कहना है कि बारिष से पुनर निर्मार कारों में दिक्कते आ रही है। पुनर निर्मार कारों बारिष के कारण प्रभावित हो रहे हैं। पैदल यातरा मार्क पर भूस्खलन होने पर SDRF और DDRF के जवान यात्रियों की सायता कर रहे है तो अभी कुछ दिन से लगातार बारिष दिन के लगभग 6-7 धंडे बारिष हो रही है। इस बज़े से कारे करने का जो समय मिल रहा है। काफी कम मिल रहा है। इसके बावदूप भी हमने देखा कि कारियों में प्रगत्री संतोश में हैं। इसी परकार सुरसुकी के पु इसके लिए लेट बैंक एबटमेंट में शट्रिंग का काम शुरू हो गया है। इसमें भी हम 2-3 बहिने में इसको पुरा कर लेके। शंकराजारे समाधी से लगातार बीड़ायी का कारें पुरा हो गया है। और सेकर्ड स्टेज का कारे आज से वहां पर भी शुरू हुज उत्तरकाशी में डॉक्टर आशी शवहान नियारा कोट बेस कैम्प में आपदा नोडाल अधिकारियों के साथ बैठक की है डियम ने बैठक में विदुत बहल करने हेतू बिजली के पोल एवं रसद पहुचाने के साथ टिकोची स्कूल में भरे मलबे को खाली कराने के भी न निर्देश दिये और राहत समागरी मोल्डी तक सड़क मार्क से मजदूरों द्वारा बर्नाली बेस कैम्प तक रसद सहीत जरूरी समान पहुचाने के निर्देश दिये देरादूर में परमधाम नियास के संचालक और क्रांती गुरू चंद्रमुहन महराज पर उन्हीं के आश्रम से जुड़ी दो महिलाओं ने दुशकर्म करने का आरोप लगाया है राजपूर पुलिस ने घटनास्तल का निरिक्षण कर सहस्त धारा रोट पर मौजूद आश्रम से जुड़े लोगों के बयान दर्श किये हैं मामने में पुलिस अधिक्षक नगर श्वैता चौबे ने बताया कि राजपूर थाने में दो महिलाओं ने शिकायत दर्श कराई कि 22 जून को पीड़तों से एक महिला मीटिंग में भाग लेने में सहस्तर धारा आश्रम आई थी दिन में मीटिंग के बाद रात में वा आश्रम के तीन शेट के नीचे ही सो रही थी यहां राजपूर थाने में आके दो महिलाओं कि उनके साथ उस आश्रम में जो वहां सेरा गाव में स्थित आश्रम है वहां दुषकन किया गया था चुक्कि मामला गंबीर था इसलिए तेहरीर के असाब से तुरंधी अचध्धाराओं में मुकदमा पंजिकरित किया गया है और उसी इसाब से जो है विवेचना भी की जा पुद्धम सिंग नगर के बाजपूर के पहाडपुर गाउं में बरहैनी चौकी इंचार संदीप पिलकवाल का एक वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है वीडियो में एसाई दो महिलाओं के सामने अपनी शट के बटन खोलते हुए गामा करते नजर आ रहे हैं साथ ही एसाई मह खिलाओं को वर्दी पारने के आरोप में मुकदमा दर्श कर जेल भेजने के धमकी देते नजर आ रहे हैं वहीं से वीडियो ने मित्र पुलिस की शाक बर भक्ता लगा दिया है लेकिन वीडियो वारल होने के घंटों बाद भी वीडियो में दिख रहे अनुसाश्यत पुल जो भी वाइरल हुआ है जिसका संग्यान लेते हुए हमारे स्स्पी मौदे ने एक जाच तो रंत इसके आदेश दी है वो जाच मेरे द्वारा संपादित की जा रहे है और जाच भी तथ्या आएंगे उसकी रेपोर्ट जो है स्स्पी मौदों को प्रिशित की जाएगी उस है जायद आपको आवाज मिल रही है है तो देख रहे हैं थो महिलाओं के साथ किस तरह से बसलूकी करते नजार आ रहे है अपने कपड़े की बटन खोलते नज़ार और महिलाओं को धमकी दे रहें कि उन्हें जेल भेज देंगे पुलिस का शर्मनाक चहरा यह आप सामने आ रहा है देख सकते हैं आप वीडियो में किस तरह से यह ऐसा ही महिलाओं के साथ बस सलूक ही करते नज़ार आ रहें सूरज हत्या कारण मामने में पोस्टमाटम रिपोर्ट के सपस्ट रूप से मौत के कारण की पुष्ठी ना होने के चलते पुलिस प्रसाशन नयायलाई में अनुमती लेकर मितक का बिसरा फॉरंसिंग लैब रुदपुर्प को भेज दिया है इधर हत्यारों के खिलाफ कोई कारवाई न होने से नाराज मितक के परिजन मामले के खुलासे को लेकर ITBP के मुख दौर के समक्ष अनिस्चित कालिन धर्ना प्रदर्शन का रह सूरज सक्षेना की मौत के मामले में शब की पूरी तरह से छत विसद होकर खराब हो जाने के चलते पोस्टमाटम रिपोर्ट में मृत्तू की कारण के पुष्टी नहीं हो सकी थी धर्ना प्रदर्शन के दौरान में तक सूरज के परिजनों ने कहाए कि उनका प्रदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक उनके बेटे को न्याय नहीं मिल जाता और असल कातिल फासी के दक्ते तक नहीं पहुच जाता 증으 है और भुटा सीधा सिधा पंदमा तारी को घर ते निगवाए है बहन को राख़ी बन वाके और इहां सुह गोश की अधारी को दर्ड़ धी दर्ड में निकला है क्लोट फाइब किया है इन्होंने इन्होंनेमें पेपर भी दिखाया है यह और अबाक ही का वाया है यह दो फो othermal अन्दर कर देंगे यह हम को कहा गया है जब हमने तलस किया यहां तब अभी तक वह विस्चा सब कुछ पार आखी किस तरह क्या हो रहा है हामारा बच्चा इतनी दूर थाया है हमारा थो सबूत कहां सब्सक्राइब और इसी खबर पर जादा जान करने के लिए उमेश पंध हमाई साथ जूड़ चुके उमेश क्या कुछ है पूरा मामला आप से जाना चाहूंगे कि उमेश आपको आवाज आ रही है सैत्रधारा रोड दहरादून के एक नीजी सिक्षन संसान की टायर पटने की कारण बस सड़क किनारे एक गड़े में घुस गई और हाथसे में करीब 6 से अधिक छात्र छात्राएं घायल हो गए है जिनने सानी निवासियों ने पास के अस्पताल पहुचाए तो वहीं इस हाथसे में बस की विप्रीद दिशा से आ रही है कार भी चपेट में आ गई जिसमें सवार दंपत्ती गंभीर रोप से घायल हो ग है एक तो ओवर्टेकिंग किये बस बड़ी स्पीड में थी लेकिन इसमें स्कूल के बच्चे चल रहे थे और जैसे ओवर्टेकिंग कर दो एक दम गाय है इतने सारे बच्चे थे बड़ा हासा होने से बचा क्योंकि पिछली बार भी इसी की पराबर में हुआ था उसमें भ बहुत भैंकर टकर होई तो ओवर्टेकिंग कर रही थी और उसमें गरीब लोग के घर थे उससे भी हासा बचा और दूसरे इसके नीचे आने से नैनिदाल की भीमताल में कृष्ण जन्मास्टमी की मूर्ति से आपना के बाद कृष्ण महुतसव का पूजा अर्चना के साथ भवरूप से समापन हुआ कृष्ण भगवान के ढोले को ढोलन गाडों के साथ नगर में भ्रह्मन कराया गया और सुंदर छाकिया निकाले गए जिससे श्रधालो कृष्ण भगती में जूमते नितर करते नजर आए कृष्ण लीला की कर्षग छाकियों ने सबका मन मोलिया पहाडों में भी अब मटकी फोल कारक्रम को लेकर ग्रामीर छेतरों में उत्सा देखनी को मिल रहा है पिथोड़ा गर और बागेश्वर की सीमा पर इस्तित धरम घर कस्बे में श्री कृष्ण जन्मास्ट में मोहसब का आविजन किया गया जिसमें धरम घरम कस्बे में श्री कृष्ण जाकी निकालने के साथ ही रंगा-रंग सांस्कृति को कारक्रमों का आविजन किया गया और मट्की फोर्ट प्रतियोगीता में 24 से अधी के टीमों ने पतिभाग किया इस मौके पर महता क्लब जाकनी ने मट्की फोर्ट प्रतियोगीता में बाजी माने इस मौके पर विजेता टीम को नगत पुरुसकार और प्रमार पत्र वितरित किये गए बारिबारिश होने के बाद मट्की पोर कारिकम को लेकर युवाओं से लेकर बुज़ुर्गों और महिलाओं में काफी उत्सा देखने को मिला इस पाउन परवबर धरमगर में बिगत कई सालों से धरमगर के इस्तानी लोगों के दोरा एवं गुरुकुल पब्लिक इस्कूल धरमगर के सोजन्य से जन्माश्टमी महत्सव मनाया जाता है यह बगवान कृश्न की जहाकी निकाली जाती है उसके बाद भीविन्द परकार के सांसकृतिक कारिकरम इसकूली बच्चों के दोरा यहाँ पर आई जीत होते हैं और जो मुख्या करशन इस मौदसों का रहता है वो मटकी फोड कारिकरम होता है उत्राखन में डेगू के डंक ने सभी का जीना हराम कर रखा है दिनों दिन डेगू के बढ़ते मामलों ने स्वास विभाग की नींद उड़ा दी है इसी बब से स्वास सचीव नितीश कुमार ज्छाने स्वास भाग के अधिकारियों के साथ राजके दून मैटकल कॉलेज चिकर साले में बैठक केस बैठक में डेगू से ने पटने पर गंभीरता से चर्चा की गई है साथ ही स्वास सेवाओं को बैतर करने पर भी अधिकारियों को निर्देशित किया गया है पत्रकारों से बातचीट में स्वास सचीव ने कहाए कि विभाग ने डेगू से निपटने के लिए पूरी तयारिया करनी है साथ ही अतरिक देंगू के वार्डों को तयार करने और लोगों को हर तरह से घरगर जाकर जागरूप करने के लिए भी निर्देशित किया गया है हाला के सचीव ने माना है कि अभी तक देंगू के 636 मरीजों ने पुछ्टी हुई है जिसमें 180 मरीज अलग-अलग अस्पताल में भरती है पूरे स्टेट में अभी तक 636 जो है कंफर्म डेंगी केसे हैं जिसमें आज की तारीक में लगए 180 पेशेंट्स जो है वो भरती है किन्तु किसी चीज़ की बलड की जैसे अख़वारों मालेती कमी है इस तरह की प्रेटलेट्स की कोई कमी नहीं है और अभी तक सिर्फ 6 या 7 पेशेंट्स को ही प्रेटलेट्स देने की जरुवत बड़ी है तो लोगों से यही अपील है कि यह कोई पैनिक सिचुएशन नहीं है बस एक प्रिवेंशन रखें अपने आसपास देखें कि कहीं जो डेंगी के मच्छर और यह अपने घरों में वहां ना पल रहे हों और हमारी टीम जो है उन्होंने आइंटिफाई किया है इछे वाल जो राइपूर के हैं जहाँ ज़्यादा समस्या है तो आँ वह घर घर पहले भी जा रहे हैं और एक इंटिफाईट कैंपेन अभी हमनों शुरू करने जा रहे हैं तो एक वीक तक हर घर तक हमारी टीम पहुँचेगी रोदरप्रयाग जुले का अंतिम गाउंव गौंडार 15 दिनों से अंधिरों में डूबा हुआ है गाउंव को जोनने वाली उरेडा योजना भी नाकाम साबित हो गए जिस कारण ग्रामेर अंधिरे में रहने को मजबूर हो गए है सडक मार्क से 8 किलोमेटर से अधिक पैदल दूरी इस गाउंव में पहुचने के लिए ट्रह करने पड़ती है जबकि बिजली जैसे सुविधा ना होने के चलते ग्रामेर शाम घलते ही घरों के अंदर कैद हो जाते दरसल दो वर्स पूर उरेडा विभाग में करोडो रुपए की लागत से गाउंव के नस्दीक बहने वाले गधेरे में एक जल विदूत परियोजना का निर्मार किया था जिससे गाउंव को बिजली मुहयक करवाई जा सके क्या पता धा कि उरेडा की ये योजना ग्रामीरों के लिए मुसीबत साबित हो रही है समय समय पर सही मेंटेनस ना होने के कारण गिविदूत विदूत खराब होती जा रही है वहीं बिजली रहोने से नौनिहानों का पथन पाथन खासा प्रभावित हो रहा है ग्रामीरों दौरा उरेडा विभाव की अधिकारीों को कई बार अफगत कराने के बाद भी विभाव की अधिकारी ग्रामीरों की परियाद सुनने को राजी नहीं है ग्रामीरों ने उडेरा विधात की अधिकारियों से कई बार अफूर्टी को सुचालू करने की गुहार लगाई है मगर आस्ता का अफूर्टी ठप्थ होने से ग्रामीर अधेरे में राध भूजारने को उपश्ण राजधाने देहरादून में तमाम समाजिक संगटनों की ओर से धरना स्थल पर उत्राखंड के परामपरिक वाद यंत्र डोरू और ठकलू को बजाकर राज सरकार के खिलाफ आवाज मुखर की गई है देहरादून के धरना स्थल में तमाम संगटनों की कारिकरताओं ने राज सरकार के फैसले पर विरोध चताते हुए का कि जब हाई कोट ने पूर मुख मंत्रियों के बकाया राशी को लेकर जमा करने समध्य आदेश शुना दिया था तो लिहाज़ा तिर्वेन सरकार ने अ अवाज मुखर की है इस प्रदर्शन में पूर्व नौकर सा एसेस पंगांती ने भी शिरकत की है इसका मूल कारण तो यह है कि परदेश सरकार ने मुख्य मंत्रियों के लिए उनकी स्विधाएं बनाए रखने के लिए और उनको जारी रखने के लिए सरकार ने नायनिताल हाई कोड के जो न्याले है और जो उत्तर प्रदेश और अन्य राज्यों के संदर में माननी है सुप्रीम कोड के विजवादेश है उसकी एक तरीकी से अवेलना और अप्मान किया है और सरकार ने वित्तिय अनुशाशन लाने के बजाए मात्र चार पांच लोगों के लिए एक अद्देश लेके आ रही है और इसका गैरसेंड राधानी निर्मान अभ्यान परखर विरोध करता है, सामाजिक संगठन विरोध करते हैं सरकार की सोच में यह भूत आ चुगा है जो जन विरोधी कर्याएं कर रहे हैं, निर्ने ले रहे हैं उसके लिए डौर ठकली रेलिका आ जाये, जन कर रहा है मुख्यमंत्री क्या है, ये घर बाद नहीं है इनके पास क्या, इनके पास आलिशान मकान है, अगर इनको खाली करा दिया तो कोई सा आपात आने आने वाली थी? तो ऐसे मैं ये कानून का जो ये स्थम्मिधानिक धांचा है महरु अगाष करना है आपका जो हमारे लोकतंत्र के तीन स्थम्ब जो बानी गये हैं विधाई का न्याय पालिका और कालि पालिका इनके कर्तब्य अलग-अलग है विधाई का काम केवल कानून बनाना है अब शिक्ता अनसार कानून बनाए जाए जहां एक और पूरप्रदेश की विध्यालों में सिक्षकों की कमी के कारण बच्चों का पठन पाठन प्रभावित हो रहा है जिसमें कई स्कूलों के बच्चे आंदोलन तक करने के लिए मजबूर हो गए विध्यालों में सिक्षकों की कमी को देखते हुए डियम पौरी ने ऐसे विध्यालों की लिस्ट तयार करने को निरदेश दिये जिसमें बच्चा आने वाले सवालों का जवाब स्कूल बैठी लिए क्लास दोरा ले सकता है ऐसी क्लास ओनलाइन चलाई जाने की योजना डियम पौरी धिराज सिंग ग्रेयाल ने तयार की है जब सिक्षव भाग ने इसे जल्द शुरू करने के लिए कमर कसली है जिससे बहुत हद तक सिक्षकों की कमी से राहत मिलेगी दूर दराज की इलाकों में अगर ये योजना सही धंक से काम करती है तो आने वाले समय में सिक्षक विहिन विद्याले भी पढ़ाई की जा सकी